इसकी प्रयागराज में यूनाइटेड बजाज शोरूम की बात करूँ तो इसकी जो प्राइस निकल करके आती है, जो यूएसडी फॉक्स वाली है, ठीक है गाइस, यूएसडी वाली, ये वाली जो है, जो टेलीस्कोपिक नहीं आती, ये वाली, ये ग्राफिक वाली जो बाइक है, ये आपको ऑन रोड जो है एक भाई ये लुक जो है ना इस बाइक में, बाइक खतरनाक। तो ये बाइक सबसे गजब की है इस समय भाई, एक सौ चौवन किलो की जो बाइक प्रोफाइल आती है, तो जो भी है बड़ा खतरनाक लुक आता है, कोई भी बाइक इसके टक्कर में नहीं आती है, ठीक है।
सो कैसे हो आप लोग, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। गाइस इस समय आप देख रहे हैं N one sixty U S D Fox वाला एडिशन जो है, जिसमें ग्राफिक वगैरह सारी चीज़ें चेंज है। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर भी एलईडी के अंदर मिल जाते हैं और इसका जो है घबराई मत, इसका नॉर्मल एडिशन भी इस समय अवेलेबल है। दोनों तो प्राइस के बारे में मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल चलिए इसके बारे में जानते हैं कि इसमें आपको क्या कुछ आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि 160 सीसी की एन वन सिक्सटी पल्सर है और ये यूएसडी फॉक्स वाली है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो है, आप देख रहे हैं ना येलो कलर का, तो क्या कुछ इसका है, चलिए पास से देखते हैं और समझते हैं कि क्या कुछ मिलने वाला है। फिलहाल उससे पहले प्लीज़ चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं तो मैं इस तरह की वीडियोस आपके लिए और बनाने की कोशिश करता हूँ। तो बिना किसी तरीके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो दोस्तों पहली चीज़ तो आपको लुक दिखा दे रहा हूँ कि ऐसा कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। ये लुक है यहाँ पे, ठीक है, एन वन सिक्सटी का, जो कि यूएसडी फॉक्स वाली यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है ये इसमें। और इसकी जो की है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाती है। फिलहाल मैं अगर दिखा दूँ तो यहाँ पे इस समय फ्रीडम भी अवेलेबल है, जो कि सीएनजी वाली बाइक है, ठीक है। एक सौ पच्चीस सीसी में फ्रीडम भी अवेलेबल है। और ये एन वन सिक्सटी के यहाँ पे आप बैजिंग देख सकते हैं। स्प्लिट सीट में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और जो कुछ है वो अब मैं आपको धीरे धीरे बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या कुछ इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है। फिलहाल तो अभी मैं आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखाऊंगा, जो कि की आपको इस तरह से देखने को यहाँ पे मिल जाती है। फिलहाल अगर यहाँ पे मैं आपको ये लगा दूँ तो सो गाइज ये की लगा रहा हूँ यहाँ पर, और ये मैंने की लगाई। इसके अंदर आपको देखिए यहाँ पे टर्न बाय टर्न नेविगेशन का भी आ रहा है, यहाँ पे गियर शिफ्ट इंडिकेटर आ रहा है, फ्यूल है, ठीक है, इंजन चेक लाइट है, इंजन ऑफ का यहाँ पे है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दिखा रहा है, एबीएस है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको, ये मोबिल का है, ठीक है, यहाँ पे ये दिखा रहा है, तो सारी चीज़ें हैं, तो काफ़ी कुछ देखने को मिलता है। फिर से अगर मैं बंद करूँ और यहाँ पे जो है टाइमिंग आ गया, ठीक है, साइड स्टैंड वार्निंग आ गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है, जो कि फुली तरह से डिजिटल है। साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर आपको यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग देखने को मिल जाती है, जो कि टैंक के बिल्कुल पास में देखने को मिलती है। और ये टैंक जो है चौदह लीटर का फ्यूल टैंक है, ठीक है, ई ट्वेंटी अपडेट के साथ में आता है। अगर यहाँ पे इसके स्विच गियर्स की वगैरह की बात करें तो स्विच गियर्स वगैरह यहाँ पे आपको ऐसे देखने को मिलती है, जिसका हार्न भी काफ़ी लाउड है। और यहाँ पे पासिंग के साथ में हाई बीम, लो बीम सारी चीज़ें। अगर पासिंग की बात करें तो ये देखिए, ये यहाँ पे सामने काफ़ी ब्राइट है, जो कि काफ़ी अच्छे से देखने को मिल रहा है। तो इसको अभी मैं करता हूँ बंद। सो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है पल्सर का बैजिंग देखने को मिल जाता है, जो कि टैंक काउल यहाँ पे दिया गया है। और ये टैंक काउल काफ़ी अपेयरिंग करता है, काफ़ी मतलब अच्छा लगता है यहाँ पर। यहाँ पे जो ग्राफिक्स है ये भी काफ़ी अच्छी समझ में आती है। एन वन सिक्सटी यहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि काफ़ी अपने आप में अपीलिंग है। फिलहाल अगर मैं बैक साइड में जाता हूँ तो यहाँ पे भी आपको सीट के ऊपर जो है पल्सर की बैजिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। और ये सीट जो है स्प्लिट में आ जाती है, ग्रैब रेल जो है स्पोर्टी है यहाँ पे, इस तरह से कुछ आपको देखने को मिल जाता है। जो कुछ है वो पूरी तरह से आपका जो है जो एन वन सिक्सटी ओल्ड वर्जन है उसमें भी वही सारी चीज़ें मिलती है। जो अपडेट हुआ है वो हुआ है यहाँ पे टर्न इंडिकेटर, यानी कि टर्न इंडिकेटर ये जैसे कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे चाबी लगाई, ठीक है, और ये देखिए टर्न इंडिकेटर जो है इसका यहाँ पे मैंने ऑन किया इसको और टर्न इंडिकेटर ये यहाँ पे इस तरह से कुछ जल रहा है। ये देखिए टर्न इंडिकेटर हो गया। अगर मैं यहाँ पे सिर्फ पासिंग की बात करूँ तो ये यहाँ पे इस तरह से प्रोजेक्टर में आपको देखने को मिलता है। काफ़ी तगड़ा प्रोजेक्टर है इसके अंदर में, जो कि भाई लगता है कि हाँ काफ़ी खतरनाक है। अगर यहाँ पे फ्रंट टायर की मैं बात करूँ तो फ्रंट टायर जो है आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। मैं चेक करके बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे सौ अस्सी सत्रह सत्रह इंच का अलॉय व्हील मिल जाता है और सौ अस्सी सत्रह का जो टायर का जो कॉम्बिनेशन है वो आता है। केमिका का यहाँ पे डिस्क ब्रेक मिलता है जो कि तीन सौ एम एम का डिस्क ब्रेक है विथ एबीएस है, ठीक है। ये बाइक जो है डुअल एबीएस चैनल वाली है, तो तीन सौ एम एम का डिस्क प्लेट आपको देखने को मिल जाती है। एक सौ चौवन किलो की बाइक है गाइस, एक सौ चौवन, वन फिफ्टी फोर के जी की बाइक है। इंजन काउल यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि भाई सॉलिड कार्बन फाइबर का है, मतलब गजब वाला, जो कि बिल्ड क्वालिटी के लिए मानी जाती है भाई पल्सर। और पल्सर यहाँ से पूरा इंजन का जो प्रोफाइल है वो काफ़ी खतरनाक देखने को मिलता है। अगर ग्राफिक की बात करें तो यहाँ पे भी इंजन काउल जो है यहाँ पे इस तरह से देखने को मिलता है और यहाँ से एयर के लिए जो है वेंटिलेशन यहाँ पे दिया गया। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी सारी चीज़ें अपनी जगह सब कुछ बढ़िया यहाँ पे लगा हुआ है, जिसमें कहीं भी आपको कोई डाउट नहीं आता। और अगर एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पे जो है एग्जॉस्ट, ये अंडर बैली आपको एग्जॉस्ट मिलता है, जहाँ पे ये आप देख पा रहे हैं, जो कि काफ़ी गजब का है। और यहाँ पे ये जो है भाई मैं हर एक चीज़ को अच्छा इसलिए बोलता हूँ कि मुझे अच्छी लग रही है, ठीक है। आपकी क्या राय है वो आप मुझे बता सकते हैं और चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो है ये रबड़ का जो है फुटपैड दिया गया है ड्राइवर के लिए और यहाँ पे ये ब्रेक आपको देखने को मिल जाती है। फिलहाल यहाँ पिलियन के लिए जो है फुटरेस्ट जो है एल्यूमिनियम में दिया गया है, लेकिन ये ब्लैक कलर में गार्निश की गई है। यहाँ पे टायर का हॉगर दिया गया है और टायर साइज की बात करूँ तो टायर साइज इसमें आपको निकलता है, ब्रिज स्टोन का टायर लगा हुआ है और टायर साइज है एक सौ तीस सत्तर सत्रह का, सत्रह इंच का और दो सौ सत्तर एम एम की यहाँ पे आपको डिस्क प्लेट विद एबीएस आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया निकल के आया था। और मोनोसॉक सस्पेंशन है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आपको सिंगल सॉकर जिसे कहते हैं, तो ये भी काफ़ी अपने आप में अपीलिंग है। अगर बैक की बात करें तो बैक प्रोफाइल में यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, जो कि डायमंड कट में आपको जो है बैक लाइट लाइट्स यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अगर मैं यहाँ से अगर इसकी साइड इंडिकेटर वगैरह जला के दिखा दूँ तो वो भी दिखाता हूँ। सो गाइज ये देखिए कितना खतरनाक यहाँ पे अपील आ रहा है, जो कि काफ़ी गजब का लगता है भाई। ये लुक जो है ना इस बाइक में भाई खतरनाक, तो ये बाइक सबसे गजब की है इस समय भाई। एक सौ चौवन किलो की जो बाइक प्रोफाइल आती है। सो गाइज यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड वगैरह देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे जो है फुटरेस्ट वगैरह जो लेडीज़ के लिए वो नहीं आपको देखने को मिलता है। फिलहाल ये जो है यहाँ पे एल्यूमिनियम का जो है ये गजब का आ जाता है, साइड स्टैंड मिल जाता है एंड ये यहाँ पे गियर शिफ्ट इंडिकेटर है, जो कि यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को आपको मिलता है। छोटा सा यहाँ पे आपको लेग गार्ड आपको देखने को मिल जाता है, जो कि ये भी काफ़ी अपीलिंग है। अगर बिल्ड क्वालिटी वगैरह काफ़ी तगड़ी है यहाँ पे, किसी भी चीज़ में आपको ऐसा नहीं लगता कि हाँ भाई कोई चीज़ आने वाले समय में हिल जाएगी। लेकिन जो अपील करता है भाई साहब, इसका जो लुक है ये यहाँ पे, ये जो है USD फॉक्स जो है थर्टी फोर्टी वन एम एम का यहाँ पे दिया गया है, जो कि काफ़ी गजब का यहाँ पे अपील करता है, जो काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे। अगर मैं तो गाइज़ ये देखिए यहाँ पे काफ़ी गजब का ये पे निकल करके आ जाता है, जो कि प्रोजेक्टर में काफ़ी गजब का लगता है। आपको क्या लग रहा है कि भाई कितनी सॉलिड है यहाँ से, जो भी है बड़ा खतरनाक लुक आता है, कोई भी बाइक इसके टक्कर में नहीं आती है, ठीक है। तो गाइज़ एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसके जो अगर कंपेयर अगर हम करें तो भाई कंपेयर में देखिए टीवीएस की जो टू वॉल्व आती है वो भी इसके आगे फीकी पड़ जाती है पावर के मामले में। अगर पावर की बात करूं तो ये जो है पंद्रह दशमलव अड़सठ का इसका पावर जनरेट करती है आठ हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पर, और टॉर्क जो जनरेट करती है वो है चौदह दशमलव पैंसठ का, जो कि छः हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पर टॉर्क जनरेट करती है। और अपने आप में ये बाइक अगर मैं आपको बताऊँ लेने के मामले में, अगर टीवीएस का सोच रहे हैं और ये सोच रहे हैं तो भाई ये उससे ज़्यादा पावर के मामले में आगे निकल जाती है। मैं टू वॉल की बात कर रहा हूँ, फोर वॉल इससे ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करती है टीवीएस में, ये बात दूसरी है, क्योंकि उसके अंदर जो है सत्रह का पावर समथिंग स्टार्ट होता है, तो उसके भी वीडियो आपको मिल जाएंगे चैनल अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो। फिलहाल यहाँ पे डी आर एल्स वगैरह ये यहाँ पे जल जाती है अगर ये स्टार्ट मैं इसको करता हूँ तो कोशिश करता हूँ स्टार्ट करने की, और आगे आपको बताता हूँ इसका ऑन रोड प्राइस कितना है। इसकी प्रयागराज में यूनाइटेड बजाज शोरूम की बात करूँ तो इसकी जो प्राइस निकल करके आती है जो USD फॉक्स वाली है, ठीक है गाइस, USD वाली, ये वाली जो है जो टेलीस्कोपिक नहीं आती, ये वाली, ये ग्राफिक वाली जो बाइक है ये आपको ऑन रोड जो है एक तिहत्तर में मिल जाएगी आपको यहाँ शोरूम में, जहाँ पे आपको कॉल डिटेल्स वगैरह आपको स्क्रीन पे मिल रही होगी। सो ये बाइक आप लेने के लिए संपर्क कर सकते हैं। अगर इसकी नॉर्मल वाली जाते हैं तो एक छाछठ की आपको मिल जाएगी, जिसके अंदर ये वाला सस्पेंशन नहीं रहेगा, वो वाला नॉर्मल टेलीस्कोपिक रहेगा, तो इसके अंदर आप ये बाइक आप परचेस कर सकते हैं। ऑन रोड प्राइस जो है यहाँ पे प्रयागराज यूनाइटेड बजाज में इसकी जो है एक तिहत्तर आती है। इस तरह की ये जो पूरी ग्राफिक्स आ रही है ये यहाँ पे मिल रहा है, ये USD मिल रहा है, ये सारी चीज़ें जो है एक लाख तिहत्तर हज़ार आपको मिल जाती है। आप कॉल करके यहाँ पे आप विजिट कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इसकी नॉर्मल वाली, जहाँ पे आपको नॉर्मल में क्या चीज़ रहेगा, टर्न बाय टर्न नेविगेशन नहीं मिलेगा और आपको ये हैलोजन में मिलेगा टर्न इंडिकेटर, और ये ग्राफिक्स नहीं मिलेगी, बाकी सारी चीज़ें सब कुछ ऐसा ही पैटर्न में देखने को मिलेगा। तो वो मिलेगी एक लाख छाछठ हज़ार ऑन रोड आपको प्रयागराज यूनाइटेड बजाज में। सो आप कॉल करके यहाँ पे विजिट कर सकते हैं और यहाँ पे आ सकते हैं। ये बाइक इस तरह से कुछ आ जाती है। फिर से बताइए कि कैसी लगी बाइक, जो भी है आपके सामने मैंने यहाँ पे इसके रखा है रिव्यू। बाइक पसंद आती है तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए अतुल को इजाज़त, टिल then good bye.